हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि pm kisan samman nidhi yojana में आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से आप अपने MOBILE या LAPTOP से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। इस video में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा और बहुत ही सरल भाषा में बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, pm kisan samman nidhi yojana का ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे को अपने MOBILE या LAPTOP का किसी भी ब्राउजर में यहाँ पे टाइप करना होगा pm kisan, pm kisan लिख करके और सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद यहाँ पे सबसे नंबर वन पे आ जाएगा P M Kisan dot G O V dot in, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं farmer corner, new registration, new farmer registration पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप रूरल के हैं तो रूरल पे क्लिक कीजिए, अर्बन के हैं तो अर्बन। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको अपना आधार नंबर डाल देना होगा, MOBILE नंबर डाल देना होगा, सेलेक्ट स्टेट, यहाँ पे अपना स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा जो भी आपका स्टेट होगा। और ये जो कैप्चा लिखा है यहाँ पे डाल करके सेंड ओटीपी पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपके MOBILE पर ओटीपी आ जाता है तो उस ओटीपी को डालने के बाद सबमिट पे ज्यों क्लिक करेंगे तो आपका पूरा फॉर्म खुल के आ जाएगा और सब कुछ भर लेना होगा। तो यहाँ पर मैं कई बार ट्राई किया इसलिए यहाँ पे नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे फ्रेंड मैं कई बार यहाँ पे ट्राई किया, बार बार कैप्चा रॉन्ग यहाँ पे दिखा रहा है। तो मेरे पास CSC ID है तो यहाँ से मैं बैक कर ले रहा हूँ। और बैक करने के बाद अगर आपके पास भी CSC ID है या आपके दोस्त या फ्रेंड किसी के भी पास CSC ID है तो उसका आईडी ले सकते हैं या उसी के पास जा सकते हैं। तो फ्रेंड मेरे पास है CSC ID, तो मैं CSC login पर क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे ऑप्शन हैं, लेकिन यहाँ पे फार्मर रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक पूरा यहाँ पे फार्मर पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे भरने के लिए पूरा डिटेल यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे आपको सेलेक्ट स्टेट, यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना होगा जो भी आपका स्टेट है। तो यहाँ पे मैं अपना स्टेट सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल के लिए जल्दी जल्दी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। तो मैं यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सब डिस्ट्रिक्ट, सब डिस्ट्रिक्ट आपका जो भी होगा उस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ब्लॉक, आपका जो भी ब्लॉक है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद विलेज, आपका जो भी विलेज है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं अपना विलेज सेलेक्ट कर ले रहा हूँ जल्दी से।
विलेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं फार्मर का नेम, तो फार्मर का नेम यहाँ पे लिख लेना होगा। जो भी आपके आधार कार्ड पे लिखा होगा वही वाला यहाँ पे लिखिएगा। उसके बाद जेंडर, अगर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, तो यहाँ पे जो भी है वो आप डाल दीजिएगा। तो मेल मैं कर दे रहा हूँ। कैटेगरी कौन सा यहाँ पे जाता है, general, other, S T, S C, तो जो भी है तो यहाँ पे मैं कोई सा भी, तो यहाँ पे अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे फार्मर टाइप, फार्मर टाइप में अदर और स्मॉल, तो आपको स्मॉल अगर एक से दो हेक्टेयर के बीच में उसका खेत है तो यहाँ पर उसको सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोमेटिक यहाँ पे लिखा है Aadhaar ID, select ID type, उसके बाद टाइप ऑफ आइडेंटिटी प्रूफ, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आधार कार्ड ही ले रहा है। उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड, तो आईएफएससी कोड यहाँ पे डाल देना होगा आपके जो बैंक अकाउंट पे मतलब पासबुक पे लिखा होता है आईएफएससी कोड। उसके बाद बैंक नेम, कौन सा बैंक है, अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको डाल देना होगा। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर, जो आपका आधार नंबर है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना एड्रेस डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड, पिन कोड आपको, पिन कोड भी आपके आधार कार्ड के पीछे मिल जाएगा, तो वो भी आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं फादर या मदर या हस्बैंड नेम, तो अगर आप अपना भर रहे हैं तो फादर, अगर आप किसी लेडीज का भर रहे हैं तो उसके हस्बैंड का नेम यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद Land Registration आईडी, तो Land Registration आईडी अगर आप खसरा खतौनी में देखेंगे तो वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो Land Registration आईडी प्राप्त करने के लिए video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हूँ, उस पर क्लिक करके आप पूरा डिटेल में देख सकते हैं कि किस तरह से Land Registration आईडी प्राप्त करते हैं। तो वहाँ से आप Land Registration आईडी आप प्राप्त कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं राशन कार्ड नंबर, यहाँ पे पहले राशन कार्ड इसमें नहीं आता था, लेकिन अब राशन कार्ड नंबर भी यहाँ पे ले रहा है कि राशन कार्ड आपके पास है तो उसका नंबर आपको यहाँ पे डालना ज़रूरी है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, तो डेट ऑफ बर्थ डाल करके और यहाँ पे consent given submit for Aadhaar authentication, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे आना होगा और देख सकते हैं ओनरशिप लैंड होल्डिंग, तो ओनरशिप अगर आपका सिंगल खाता है तो सिंगल पे रहने दीजिए, अगर ज्वाइंट खाता है तो ज्वाइंट पर क्लिक कर दीजिए। तो फ्रेंड आपने गांव में देखा होगा कि एक ही खाते में बहुत सारे लोगों का खेत होता है, कई सारे लोगों का मतलब उसमें खेत होता है, तो ज्वाइंट पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपका सिंगल है तो सिंगल पर ही रहने दीजिएगा। तो मेरा है ज्वाइंट, ज्वाइंट पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऐड, ऐड पर आपको क्लिक कर देना होगा।
ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आ, खाता नंबर यहाँ पे पूछ रहा है। तो खाता नंबर आपका जो भी आपका खतौनी होगा या इंतखाब आप जो निकाले हैं ऑनलाइन अब निकल जाता है, या कहीं से भी आप निकलवा सकते हैं, आप ब्लॉक से निकलवा सकते हैं या आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। खाता नंबर आपके इंतखाब पे लिखा होता है तो वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद खसरा नंबर आप डाल दीजिएगा और एरिया, मतलब जो भी लिखा होता है उस पर खसरा खतौनी पे कि कितना हेक्टेयर है वही वाला यहाँ पे पूरा लिख दीजिएगा। उसके बाद ऐड पर क्लिक कर दीजिएगा, ये ऐड हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पे लैंड, लैंड की जो डिटेल है, मतलब ये जो इंतखाब है या खसरा खतौनी है, उसको स्कैन करके और यहाँ पे आपको अपलोड करना है। आधार कार्ड अपलोड करना है और बैंक पासबुक अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे चेक मार्क लगा करके और सेव पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर मैं सारी डिटेल भर के आपको आगे बताता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ऊपर मैं जब सारी डिटेल भर रहा था तो यहाँ पे आईएफएससी कोड आप जो ही डालेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ए बैंक यहाँ पे आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे सेंट्रल बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पे डाला हूँ तो ऑटोमेटिक यहाँ पे सेंट्रल बैंक शो कर दिया है। और यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि जब भी आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे तो ऑटोमेटिक एड्रेस में ऑटोमेटिक ले ले रहा है कि कौन सा आपका एड्रेस है। तो दो चीज़ आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ भरने के बाद यहाँ पे मैं सबमिट फॉर आधार ऑथेंटिकेशन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं yes Aadhaar authentication successfully. Save पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं record has been inserted successfully, your farmer ID is. तो यहाँ पे फार्मर आईडी मिल चुका है। इसको मैं यहाँ पे एक यहाँ पे मैं फ़ोटो खींच ले रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं इसको फ़ोटो खींच लिया, या आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या आप नोट भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं ओके पर क्लिक कर दे रहा हूँ। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिख के आ रहा है मेक पेमेंट। मेक पेमेंट पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका सी एस सी I D ऊपर यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे आपको पासवर्ड यहाँ पे अपना डाल देना होगा, जो भी सी एस सी I D का पासवर्ड है। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल के वैलिडेट पर क्लिक कर दे रहा हूँ। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे वॉलेट पिन आपको डाल देना होगा। तो वॉलेट पिन डालने के बाद पे पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है।
और थोड़ा सा वेट करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है your registration payment done successfully और यहाँ पर फ्रेंड ट्रांजैक्शन रिस्पॉन्स यहाँ पे लिखा है और पूरा यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी, उसके बाद यहाँ पे मर्चेंट आईडी, सीएससी आईडी आपकी आ जाएगी, और डेट आ जाएगा, कितने बज के कितने मिनट पूरा टाइम और डेट आ जाता है, ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे आ गया, पूरा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। और इसको आप प्रिंट करके जिस भी कस्टमर का करते हैं या अगर आप अपना करते हैं तो इसको प्रिंट करके आप रख सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से pm kisan samman nidhi yojana का ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपको आवेदन करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड आशा करता हूं कि video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।